नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। एक बहुत बड़ी अपडेट जिसका बहुत ही बेसब्री से आईटीआई वाले बच्चे इंतज़ार कर रहे थे कि BRO के Admit Card कब आएंगे। आप जानते हैं इसकी वैकेंसी आप लोगों के लिए पिछले साल आई थी और डिपार्टमेंट ने बड़ी मात्रा में इसका फॉर्म फिल करवाया था। बहुत ही बेसब्री से बच्चे इंतजार कर रहे थे कि इसका Admit Card कब आएगा और मैंने आप लोगों से बोला ही था कि आप चिंता मत कीजिए, मैं तो आप लोगों की मदद कर ही रहा हूँ, पीछे बहुत सारे बच्चे हैं जो हमेशा आप लोगों की मदद करने के लिए तत्पर रहते हैं। एक बच्चे ने मुझे लिस्ट भेजी, शॉर्ट लिस्ट, सो मैंने सोचा आप लोगों को इससे अवगत करवा देता हूं क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में बच्चे इसके बारे में पूछ रहे थे। तो यहाँ पर ये लिस्ट जारी करके इन्होंने दी है। इस लिस्ट में शॉर्ट लिस्ट बच्चों का नाम है। अभी इन्होंने सिर्फ वेल्डर ट्रेड के Admit Card की लिस्ट जारी की है। अन्य ट्रेड का, अन्य जो पोस्ट थी उनका आता है तो मेरा एक दूसरा चैनल है गौरव जंक्शन नाम से, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जो है उसे ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे BRO की इन्फॉर्मेशन पल पल की आप लोगों को मिल जाएगी। ये वेल्डर ट्रेड का है, ध्यान रखना इस चीज़ को। एक चीज़ मैं और बता दूं, BRO हर किसी को Admit Card नहीं देता है। इन्होंने यहाँ पर कट ऑफ भी जारी की है, कट ऑफ के बेसिस पे ही बच्चों को शॉर्टलिस्ट करता है और निराश होने की ज़रूरत नहीं है। देखो आपका मार्क्स का क्राइटेरिया अच्छा होगा तो डेफिनेटली आपको जो है यहाँ पर चीज़ें मिलेंगी। अगर आपका मार्क्स का क्राइटेरिया अच्छा नहीं होगा तो डिपार्टमेंट आप लोगों को जो है Admit Card जारी करके यहाँ पर नहीं देगा। तो यहाँ पर मैं सीधा आप लोगों को लेकर चलता हूँ इनके इस नोटिस पर। इसमें जो है नोटिस में आप लोगों को प्रॉपर तरीके से चीज़ें इन्होंने दे रखी है। ऐसे बच्चे बिल्कुल टेंशन मत लीजिए जिनका जो है यहाँ पर Admit Card घर पे नहीं पहुँचेगा। डिपार्टमेंट ने साफ-साफ बोल दिया है कि बिना Admit Card के भी आप लोग पहुँच सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आप लोगों के पास होने चाहिए। लेकिन आपका लिस्ट में नाम नहीं है तो, तो आप नहीं जा पाओगे, इस चीज़ का ध्यान रखना। ये कट ऑफ मार्क्स है, ठीक है, ट्रेड वेल्डर के। यहाँ पर reporting date of written exam 28 फरवरी है आप लोगों का। अगर Admit Card घर पे नहीं पहुंचता तो इस सेंटर पे बिना Admit Card के विद the relevant details आप लोगों को पहुंचना पड़ेगा। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, please see important note, candidates are advise to wear face mask, ठीक है, मास्क आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ये रिक्वायर्ड चीज़ें, पेन ये आपको लेके जाना पड़ेगा, Admit Card आपको लेके जाना पड़ेगा रिटर्न एग्जाम के लिए, आधार कार्ड भी साथ में लेकर चले जाना। इनकेस Admit Card नहीं आप लोगों के घर पहुंचता है तो पीछे कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है, अभी आपको मैं दिखाऊंगा। ये बच्चों के लिस्ट में नाम दे रखे हैं तो आप लोग इसे एक बार देख लेना। आपका नाम है तो आपको बहुत बहुत बधाई हो, आप एग्ज़ाम जरूर निकालें और आगे के प्रोसेस के लिए आगे बढ़ें। अब नोट इसे पढ़ते हैं हम लोग। टोटल 407 ओनली कैंडिडेट्स को बुलाया इन्होंने। The admit card for the above candidate has been sent to the corresponding address of the candidate through the registered post. इन्होंने भेज दिया candidate to be in touch with local postal authorities. तो जो आपने एड्रेस दिया था उसी एड्रेस पे इन्होंने भेजा है और आप लोग अपने जो है पोस्ट ऑफिस से संपर्क बनाए रखें, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग जो है ट्रेन को बुक करें कि आप कब वहाँ तक पहुँच सकते हैं। बी वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे पढ़ें। In case any candidate does not receive the admit card, admit card आपको नहीं मिलता है, he may appear for written test, क्योंकि इसमें लड़कों को भी बुलाया गया था।
आपको रिटन टेस्ट के लिए अपीयर करवा दिया जाएगा, ठीक है। आपका अगर इस लिस्ट में नाम है तो आपको क्या लेके जाना पड़ेगा, वन लेटेस्ट फोटोग्राफ और ओरिजिनल आइडेंटिटी, आइडेंटिटी जो आपका प्रूफ होगा वो आपको लेके जाना पड़ेगा, और यहाँ पर फोटोग्राफ के साथ आधार, ड्राइविंग लाइसेंस आप लोगों का चल जाएगा। उसके बाद सी में डेट ऑफ रिटर्न एग्जाम 28 तारीख उन्होंने रखी हुई है, ट्यूसडे को, फरवरी की, और सेंटर आप लोगों को ये दे रखा है। टाइमिंग आप लोगों को अर्ली वहाँ पर पहुँच जाना है, जो टाइमिंग दे रखी है उसी के अर्ली पहुँच जाना आप लोग। टाइमिंग जो है इन्होंने यहाँ पर ये दे रखी है 8 बजे की। बाकी मेरी तरफ से जो इन्फॉर्मेशन थी मैंने आप लोगों को दे दी है। इसके अलावा अगर कोई और मेरे पास जानकारी आती है इससे रिलेटेड आप लोगों को बताता हूँ। बाकी और भी जो पोस्ट हैं, और भी जो कैटेगरीज हैं, और भी जो ट्रेड है, उनके लिए Admit Card की अपडेट आती है तो ज़रूर बताऊंगा। और जिन्होंने 2023 वा-, वा-, वाले जो बच्चे हैं जिन्होंने फॉर्म फिल किया वो तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। मेरा 2022 वाली पे ज़्यादा ध्यान नहीं जा पाया था, लेकिन इस पर जो आप लोगों के लिए 2023 की वैकेंसी आई है जिसमें व्हीकल मैकेनिक की बहुत ज़्यादा पोस्ट है, उस पर मेरा पूरा ध्यान है। इस बार आप लोगों को हर चीज़ से अवगत हो करवाता हुआ मैं चलूँगा, और उसकी तैयारी के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ दे रखा है, वहाँ से जाके अपना कंटेंट आप लोग ले सकते हैं BRO का। धन्यवाद।